सादर जय श्री कृष्ण मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां व नित्य का राशिफल हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं अति पुण्यदायिनी परिवर्तिनी एकादशी की व्रत कथा, पूजा विधि और इसके महत्व के बारे में। तो जो भी स्त्री पुरुष श्रद्धा के साथ इस व्रत को धारण करते हैं उन्हें भगवान लक्ष्मी नारायण की विशेष कृपा मिलती है, कार्य क्षेत्र में उन्हें सफलता मिलती है, जो मनोकामना होती है भगवान विष्णु जी की कृपा से पूर्ण हो जाती है। तो इस वर्ष में परिवर्तिनी एकादशी है, दिनांक 29 अगस्त 2020 को है। तो हिंदू पंचांग के अनुसार भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी को पद्मा एकादशी या परिवर्तिनी एकादशी के नाम से जाना जाता है। धार्मिक मान्यता है कि परिवर्तिनी एकादशी के दिन भगवान विष्णु जी निद्रासन में अपनी करवट बदलते हैं। इस व्रत को करने से भगवान विष्णु जी की विशेष कृपा मिलती है, भगवान विष्णु जी प्रसन्न होते हैं। इसके अलावा इस एकादशी को वामन एकादशी, जलझूलनी एकादशी, डोल ग्यारस एकादशी आदि कई नामों से जाना जाता है। तो भगवान विष्णु जी चार महीनों तक शयन करते हैं। आषाढ़ मास, श्रावण मास, भादो मास और आश्विन मास, यह चार मास चतुर्मास कहलाते हैं। और देव उठने एकादशी को जागरण करते हैं। तो भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष के दिन भगवान विष्णु जी सोते हुए करवट बदलते हैं, इसीलिए इस एकादशी को परिवर्तनी एकादशी के रूप में मनाया जाता है। इसके अलावा इस एकादशी को वामन एकादशी भी कहते हैं। इस दिन भगवान विष्णु जी के वामन अवतार के स्वरूप में पूजा की जाती है। इस एकादशी के दिन भगवान विष्णु जी के वामन अवतार की कथा सुनने से अनंत गुणा फलों की प्राप्ति होती है। तो वामन अवतार की पुण्यदायिनी कथा इस प्रकार से है। पुराणों के अनुसार राजा बलि ने अपने प्रताप के बल पर तीनों लोगों पर अपना राज्य अधिकार जमा लिया था। एक बार भगवान विष्णु जी ने राजा बलि की परीक्षा ली। राजा बलि किसी भी ब्राह्मण को अपने राज्य से निराश नहीं लौटाता था। तो वामन रूप में भगवान विष्णु जी ने राजा बलि से तीन पग जमीन देने का वचन मांग लिया। भगवान विष्णु जी ने दो पग में समस्त लोकों को नाप लिया। जब तीसरे पग के, पग के लिए कुछ नहीं बचा तो राजा बलि ने अपना पूरा वचन करने के लिए अपना सिर ब्राह्मण के पैर के नीचे रख दिया। राजा बलि पाताल लोक में समाने लगे। तब राजा बलि ने भगवान विष्णु जी को अपने साथ रहने के लिए आग्रह किया और भगवान विष्णु जी ने पाताल लोक चलने का वचन दिया। तो इस दिन की पूजा विधि इस प्रकार से है।
इस व्रत की विधि इस प्रकार से है। इस दिन प्रातःकाल सूर्योदय से पहले उठ करके स्नान आदि करके स्वच्छ वस्त्र धारण करना चाहिए। भगवान विष्णु जी के वामन अवतार का ध्यान करते हुए उन्हें पंचामृत यानी दूध, दही, शहद, शक्कर आदि से स्नान करवाना चाहिए। इसके पश्चात गंगा जल से स्नान करवा करके भगवान विष्णु जी को कुमकुम अक्षत अर्पण करना चाहिए। वामन भगवान की कथा का श्रवण या वाचन करना चाहिए और कर्पूर और दीपक से इनकी श्रद्धा पूर्वक आरती उतारना चाहिए और सभी को प्रसाद वितरण करना चाहिए और दिन भर यह व्रत का पालन करना चाहिए। एक समय ही आपको फलाहार आदि लेना चाहिए। इसमें नमक का प्रयोग आपको नहीं करना चाहिए। सेंधा नमक का प्रयोग इसमें आप कर सकते हैं। और भगवान विष्णु जी के पंचाक्षर महामंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय, इस मंत्र का तुलसी की माला से एक माला आपको जाप अवश्य करना चाहिए, तो इससे अनंत गुणा फलों की प्राप्ति होती है। और इसके बाद शाम के समय भी भगवान विष्णु जी के मंदिर में अथवा उनकी मूर्ति के समक्ष भजन कीर्तन आदि का आयोजन करना चाहिए। इस एकादशी के दिन भगवान विष्णु सहित देवी लक्ष्मी जी की पूजा करने से इस जीवन में धन और सुख की प्राप्ति होती है। परलोक में भी इस एकादशी के पुण्य के प्रताप से उत्तम स्थान हमको मिलता है। तो पद्मा एकादशी के विषय में शास्त्र ऐसा कहता है, इस दिन चावल, दही एवं चांदी का दान करना सबसे उत्तम फलों को देने वाला होता है। जो लोग किसी कारणवश पद्मा एकादशी का व्रत नहीं कर पाते हैं, उन्हें पद्मा एकादशी के दिन भगवान विष्णु जी के विभिन्न अवतारी अवतारों की कथा का पाठ श्रवण करना चाहिए। विष्णु सहस्त्रनाम एवं रामायण का पाठ करना भी इस दिन उत्तम फलदायी होता है। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह ज्ञानवर्धक जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को अधिक से अधिक शेयर अवश्य करें, जिससे अधिक से अधिक भक्तजन इसका लाभ प्राप्त कर सकें और इसका पुण्य लाभ आपको भी मिलता रहे। तो आप हमारे वीडियो को लाइक करना नहीं भूलें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।